वैसे तो मध्य प्रदेश अपने राष्ट्रीय उद्यानों के लिए भारत में अपनी अलग पहचान रखता है, क्योंकि जब भारत में चीतों को लाने की कवायद शुरू हुई थी तब मध्य प्रदेश का नाम पहले स्थान पर था और बाद में मध्य प्रदेश के इसी kuno national park को चीतों के लिए सुरक्षित पनाहगाह मानकर उसे चयनित कर लिया गया और आज यहाँ अफ्रीकी चीता काफ़ी खुशहाल तरीके से अपना जीवन यापन भी कर रहे हैं। दोस्तों, दुनिया भर के पर्यटकों के लिए जल्दी ही kuno national park को खोल दिया जाएगा और पर्यटक यहाँ आकर जंगली जानवरों को देखकर लुत्फ उठा सकेंगे। दोस्तों, अगर बात की जाए बाघों की तब भी मध्य प्रदेश अपना प्रथम स्थान यहाँ भी रखता है। तब आप जान ही गए होंगे कि मध्य प्रदेश वन्य जीव संरक्षण के लिए कितना सुरक्षित स्थान है। नमस्कार दोस्तों, मैं केशव शर्मा स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel VRider Vlogs में। और आज हम बात करने जा रहे हैं ऐसे एक अभ्यारण्य के बारे में जिसे Madhav National Park के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, जंगली जानवरों के लिए सुरक्षित पनाह Madhav National Park मध्य प्रदेश के Shivpuri जिले में स्थित है। बात अगर इसके क्षेत्रफल की की जाए तो 354 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ माधव नैशनल पार्क, जिसकी स्थापना 1956 में राष्ट्रीय उद्यान के रूप में हुई। इससे पहले यह सिंधिया घराने के लिए शिकारगाह हुआ करता था। माधव नैशनल पार्क में आज भी महाराज माधवराव सिंधिया ने अपने मित्र जॉर्ज कैसल के लिए माधव नैशनल पार्क के अंदर जब वह शिकारगाह हुआ करता था तो विदेशी शिकारियों के लिए एक जॉर्ज कैसल भवन का निर्माण भी करवाया था और बाद में इसे माधव नैशनल पार्क को राष्ट्रीय उद्यान की कैटेगरी में ले लिया गया। दोस्तों, आज हम इसकी बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कुछ दिन पहले ही यहाँ पर पुनर्स्थापित भी किया गया। लगभग 27 साल के इंतजार के बाद माधव नैशनल पार्क में फिर से सुनाई देगी और आने दोस्तों मध्य प्रदेश के ही सतपुड़ा tiger reserve से यहाँ पर लाया गया है। साथियों, माधव नैशनल पार्क में बाघ के अलावा आपको यहाँ बड़ी संख्या में तेंदुआ, चीतल, सांवर, हिरण, नीलगाय आदि देखने को भी मिल जाएंगे। माधव नैशनल पार्क भारतीय गिद्धों के लिए भी अच्छी पनाहगाह और उनकी अधिक संख्या में यहाँ पर मौजूद है। दोस्तों, विस्तृत वन क्षेत्र माधव नैशनल पार्क, जिसकी सीमा मध्य प्रदेश के Shivpuri जिले से लगती है और यहाँ पर एक विशाल सागर जिसे मणिखेरा डैम के नाम से जाना जाता है, इसकी सीमा के अंतर्गत ही आता है। काफी विशाल जल सरोवर यह है और वन्य जीवों के लिए काफी सुरक्षित पनाहगाह इसे माना जाता है।
आने वाले दिनों में माधव नैशनल पार्क को पर्यटकों के लिए टाइगर सफारी के रूप में खोल दिया जाएगा और दुनिया भर के पर्यटक यहाँ आकर्षित होंगे। तो दोस्तों, आप भी माधव नैशनल पार्क आना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और यहाँ से रिलेटिव लेटेस्ट वीडियो हम आप लोगों तक लाते रहेंगे और आपको दिखाने का प्रयास करेंगे जल्दी माधव नैशनल पार्क को। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और ऐसे ही अन्य रोमांचित वीडियो के लिए जुड़े रहें आपके अपने YouTube channel VRider Vlogs के साथ। Thank you.